तो VIDYA SARTHI YouTube channel पर एक बार फिर से आपका स्वागत है। और इस वीडियो में हम लोग जो है CDP child development and pedagogy का जो socialisation process एक चैप्टर है, जिसमें से कि क्वेश्चन जो है रेगुलरली पूछे जाते हैं, तो उसके जो है प्रीवियस ईयर क्वेश्चन हम लोग सॉल्व करने वाले हैं। और फ्रेंड्स, इसका जो है थियरी वीडियो जो है मैंने चैनल पर डाला हुआ है, आप वहां से जाके पूरा थियरी अच्छे से समझ सकते हैं। और साथ ही साथ जो है एक और वीडियो इस चैप्टर पर मैं और क्वेश्चंस के लेके आऊँगा, जिसमें कि हम लोग देखेंगे कि किस तरह के क्वेश्चन इस एग्जाम में सीटेट दो हज़ार दिसंबर 2024 में इस चैप्टर में से पूछे जा सकते हैं। तो इसलिए चैनल आप सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए पहले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो देखो यहाँ पर पहला क्वेश्चन क्या दिया हुआ है फ्रेंड्स, तो the most intense and crucial socialization takes place. तो देखो सोशलाइजेशन तो थ्रू आउट जो है चलता रहता है, लेकिन सबसे ज़्यादा इंटेंस, ठीक है, सबसे गंभीर रूप से जो है सोशलाइजेशन मतलब समाजीकरण जो होता है बच्चे का, वो कौन सी एज में होता है? During adolescence, during early childhood, during adulthood and throughout the life of a person. तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है फ्रेंड, इसका करेक्ट ऑप्शन है ड्यूरिंग एडोलेसेंस, ठीक है, पहला वाला ऑप्शन करेक्ट है यहाँ पर, ठीक है। इस टाइम पर बच्चे के अंदर बच्चा बहुत सोशल होता है और इसीलिए जो है इसमें बहुत इंटेंस जो है सोशलाइजेशन हो रहा होता है एडोलेसेंस के एज में। और ये क्वेश्चन सीटेट जून 2011 में पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ पढ़ते हैं। Students observe fashion shows and try to imitate models. This kind of imitation may be called. ठीक है, तो बच्चे जो है, कोई स्टूडेंट है वो जो है फैशन शो ऑब्जर्व करता है और जो है वो नकल करने की कोशिश करता है। इमिटेट मतलब वो कॉपी करने की कोशिश करता है। सो, इस तरह का जो है नकल ये क्या कहलाता है? प्राइमरी सिमुलेशन, तो सिमुलेशन नहीं है ये, ठीक है। सेकेंडरी सिमुलेशन भी नहीं है ये, ये बेसिकली सोशल लर्निंग है। वो जो है वो देख के जो है सोशल समाज में जो है वो देख के जो है वो सीखता है, ठीक है। तो ये सोशल, जैसे अभी विराट कोहली का जो है हेयर स्टाइल बहुत सारे लोगों ने कॉपी किया, एक ने कॉपी किया, उसका देखा देखी दूसरे ने भी किया, तीसरे ने, ये समाज में जो ये हेयर स्टाइल का कॉपी करने का चलन पड़ गया, ये सोशल सोशलाइजेशन है, ये सोशल प्रोसेस है। तो यहाँ पर भी कुछ यही हो रहा है, बस विराट कोहली की जगह पर मॉडल है, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा जो करेक्ट ऑप्शन है सोशल लर्निंग हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। In the context of socialization school often have a hidden curriculum which consist of. मतलब क्वेश्चन में बोल रहा है कि सोशलाइजेशन के कॉन्टेक्स्ट में कि स्कूल के अंदर जो है कुछ हिडन छुपे हुए करिकुलम होने चाहिए, वो ऑफिशियल वो जो है सिलेबस में नहीं होना चाहिए, लेकिन कुछ हिडन करिकुलम होना चाहिए। अब जिसमें से क्या होता है, निगोशिएटिंग एंड रजिस्टिंग सोशलाइजेशन। तो फ्रेंड्स ये तो नेगेटिव हो गया, सोशलाइजेशन को रजिस्ट नहीं कर सकते, ठीक है। Of student through their families, तो ऐसा नहीं कर सकते, तो ये तो ऑप्शन एलिमिनेट हो गया।
और इसके बाद दूसरा जो ऑप्शन है teaching and assessment of values and attitude, ठीक है, तो सोशलाइजेशन में वैल्यूज एंड एटीट्यूड, सोशलाइजेशन अलग कॉन्सेप्ट है, टीचिंग वैल्यूज भी इसमें आता है, लेकिन ये करेक्ट ऑप्शन नहीं होगा। नेक्स्ट है फोर्सिबल लर्निंग, देखो यहाँ पर फोर्सफुली लर्निंग आ गया तो ये तो नेगेटिव हो गया, तो इसमें जो है स्कूल के करिकुलम में ये सब नहीं होना चाहिए। Thinking and behaving in particular way of imitating peer and teachers, ठीक है, तो ये भी जो है नेगेटिव कीवर्ड्स होने की वजह से ये जो है नहीं होगा correct option. And the formal cues about social roles presented in school throughout interaction and matter, तो इनफॉर्मल, सॉरी इनफॉर्मल क्यूज होना चाहिए जिससे जो है बच्चों के अंदर सोशलाइजेशन, गुड सोशलाइजेशन जो है प्रमोट होना चाहिए। तो ये फोर्थ वाला जो है आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Process of socialisation does not include, CTET 2015 में आया हुआ सितंबर में। Process of socialisation does not include, देखो एक्वायरिंग वैल्यूज एंड बिलीफ, तो ये तो है हमें जो है अपने समाज से जो है अच्छी चीज़ों को देखकर बच्चों को जो है उससे वैल्यूज और उसके जो भरोसा जो बिलीफ है वो लेना चाहिए। जेनेटिक ट्रांसमिशन, तो फ्रेंड्स देखो जेनेटिक ट्रांसमिशन जो है बायोलॉजिकल होता है, माँ बाप से मिलता है और हमारे डीएनए के थ्रू होता है, हेरिडिटी का कॉन्सेप्ट इसमें आता है, इसलिए जो है process of socialisation does not include genetic transmission, यही हमारा करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। आंख बंद करके आप इसको जो है टिक करके आगे बढ़ सकते हैं, ठीक है। लेकिन फिर भी हम ऑप्शन और तीसरा चौथा भी पढ़ लेते हैं। Learning the custom and norms of a culture, ये भी बात है, कल्चर के जो नॉर्म्स है उसका हमें सीखना चाहिए। एक्विजिशन ऑफ स्किल, समाज में क्या क्या स्किल्स है वो भी हमें सीखना चाहिए। जैसे एनईपी अभी नेशनल न्यू एजुकेशनल पॉलिसी जो आया हुआ है उसमें भी बच्चों को जो है जो कारीगर, पेंटिंग और इसके बाद जो है कारपेंटर का काम जो है सीखने के लिए अलग से करिकुलम डिजाइन किया जाएगा। तो ये सब स्किल हमें सीखना चाहिए, सोशलाइजेशन का ही पार्ट है ये, ठीक है। और नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Middle childhood is the period from, तो मिडल चाइल्डहुड जो है देखो ये जो है टू टू सिक्स ईयर नहीं होगा, ठीक है, ये अर्ली चाइल्डहुड पे आ जाता है। सिक्स टू इलेवन ईयर जो है हमारा करेक्ट ऑप्शन है। टेन ईयर ऑनवर्ड्स हो गया तो क्या थ्रू आउट जो है मिडल चाइल्डहुड रहेगा? नहीं, क्योंकि यहाँ पर कोई गैप नहीं दिया हुआ। टेन ईयर्स ऑनवर्ड्स मतलब चालीस पचास साठ साठ साल भी क्या रहेगा मिडल चाइल्डहुड? नहीं, तो ये तो बिल्कुल ही हो जाएगा गलत। और बर्थ टू टू ईयर, तो ये जो है बेसिकली जो है ये इन्फेंसी स्टेज आता है, तो इसमें जो है ये ऑप्शन ऑप्शन जो है बिल्कुल करेक्ट नहीं होगा। तो हमारा करेक्ट ऑप्शन जो है इजी क्वेश्चन होते हैं, बस थोड़ा सा हमें बच्चों को सेंटर में रख के जो है क्वेश्चन सॉल्व करने होते हैं, तो आपके जो है आराम से जो है ट्वेंटी फाइव प्लस थर्टी में से मार्क्स आते हैं, कोई इसमें टेंशन लेने वाली बात नहीं। बस प्रीवियस ईयर क्वेश्चन और जो है कुछ अलग से क्वेश्चन हम सॉल्व करेंगे तो हो जाता है हमारा चैप्टर। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो क्या दिया है, school is an institution of socialisation of children where.
तो अब स्कूल जो इंस्टीट्यूशन है सोशलाइजेशन ऑफ चिल्ड्रन वेयर, अब इसमें से करेक्ट ऑप्शन में चुनना है। School routine occupy the central position, नहीं, देखो सेंट्रल पोजीशन तो बच्चा ही होगा स्कूल में, और एनईपी भी यही कहता है और जो हमारा एनसीएफ है वो भी यही कहता है कि बच्चे को हमें सेंटर में रख के सारा जो है अपना जो है चीज़ें डिजाइन करनी चाहिए। स्कूल एक्टिविटीज ऑक्यूपाई द, नहीं, स्कूल एक्टिविटी नहीं होगा। School teacher occupy the central position, नहीं। और इसके बाद स्कूल चिल्ड्रन, देखो ये ऑप्शन, ऑप्शन आ गया। तो स्कूल चिल्ड्रन जो भी नॉर्म्स, जो भी रूल्स, जो भी चीज़ें होंगी इंस्टीट्यूशन में सोशलाइजेशन के लिए हो या फिर किसी और चीज़ के लिए, बच्चे को सेंटर में रख के बनाना चाहिए। बच्चे को सेंटर में रख के ही आप ये कोई ऐसे तरह, तरह के क्वेश्चन आप सॉल्व कर सकते हो। तो हमारा जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ये socialize school children occupy central position. Next question की तरफ बढ़ते हैं। The process by which children develop habits, skills, values and motives that make them responsible, productive member of society is called. तो देखो जिससे बच्चा जो है अच्छे डेवलप हैबिट्स, अच्छी हैबिट्स सीखता है, अच्छे स्किल्स सीखता है, values, motives, make them responsible, उनको जिम्मेदार बनाते हैं, प्रोडक्टिव मेंबर ऑफ सोसाइटी बनाता है। तो इस प्रोसेस को हम लोग सोशलाइजेशन प्रोसेस कहते हैं। चैप्टर का नाम यही है सोशलाइजेशन प्रोसेस, ठीक है। इंक्लूजन नहीं होगा, मेन स्ट्रीमिंग नहीं होगा, डिफ्रेंसिएशन अलग चीज़ है, तो ये हमारा सोशलाइजेशन पर ज़्यादा सूट करता है, तो ये हमारा करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Socialisation dash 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 social, sorry मैं क्या पढ़ रहा हूँ, school dash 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 socialisation of a children. तो is a primary agency, is a secondary agency, does not play any role, plays very little role. तो देखो यहाँ पर जो करेक्ट जो है ऑप्शन जो फिट बैठेगा ना, school is a secondary agency, primary agency नहीं होता फ्रेंड्स, स्कूल जो है सेकेंडरी एजेंसी होता है, सेकेंडरी एजेंट बोल सकते हो आप, ठीक है। तो यह हमारा करेक्ट ऑप्शन सेकेंडरी एजेंट। तो प्राइमरी एजेंसी तो बच्चा का जो परिवार होगा, आसपास के लोग होंगे, वो प्राइमरी होता है, बच्चा पहले वहीं सीखता है, बाद में स्कूल जाता है, तो स्कूल सेकेंडरी हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, असर्शन देखो दिया है, children learn the knowledge, skill, values and custom of the society only through formal. देखो यहाँ पर ओनली थ्रू फॉर्मल एजेंसीज आ गया, तो ये जो है ये तो करेक्ट नहीं है। रीजन क्या दिया, socialisation is a simple and linear process. नहीं, सोशलाइजेशन सिंपल और लीनियर प्रोसेस नहीं है, ऐसा होता तो समाज में कोई गुंडा बदमाश बनता ही नहीं, ठीक है, कोई जो है, अ, गलत काम में इन्वॉल्व नहीं होता। ये जो है कॉम्प्लेक्स है, इसको समझना जो है थोड़ा डिफिकल्ट होता है, और सोशलाइजेशन जो है ऑलरेडी ये जो है कॉम्प्लेक्स प्रोसेस में आता है, तो इसलिए ये भी जो है गलत हो गया। तो हमारा जो correct option, choose the correct option बोला है, तो यहाँ पर जो है both A R A and R are true, नहीं ये तो नहीं है, बोथ ए एंड नहीं ये भी नहीं होगा, ए कोई भी ट्रू नहीं है, तो मतलब ये चौथा वाला ऑप्शन जो है आपका करेक्ट हो जाएगा, both A and R are false, दोनों ही गलत हैं। CTET 2022 में वो क्वेश्चन है।
Next question friend, apart from academic concept children learn a lot of skills, lot of skills as well as value and belief in school. सही बात है। School is a secondary but essential agent of socialisation, ये भी सही है। लेकिन क्या ये जो रीजन जो है करेक्ट एक्सप्लेन कर रहा है असर्शन को? अब देखो रीजन क्या बोल रहा है, school is a secondary but essential agent of socialisation, ये तो एक स्टेटमेंट सही बात है, इसेंशियल भी है और सेकेंडरी भी है। तो apart from academic concept children learn a lot skill, ठीक है, ये भी सही बात है, लेकिन ये रीजन जो है ना इसको एक्सप्लेन नहीं कर पा रहा है, तो इसलिए हमारा जो करेक्ट ऑप्शन होगा both A and R are true but R is not the correct explanation. तो ये हमारा जो है करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा, क्योंकि school is a secondary but essential agent, ये एक स्टेटमेंट हो गया, सीधा सा स्टेटमेंट हो गया, लेकिन क्या इसकी वजह से academic concept children learn a lot skill as well as value and belief in school. School तो सीखने, सीखने सिखाने के लिए होता ही है, ठीक है, बच्चा वहां पर सीखता है, लेकिन सेकेंडरी, सेकेंडरी और एसेंशियल एजेंट है इसकी वजह से नहीं, स्कूल में और भी बहुत सारी चीजें होती हैं, ठीक है, तो इसलिए हमारा ये ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन, तो फ्रेंड्स थैंक यू, आज के लिए इतना ही, इस क्वेश्चन में इतना ही है इस चैप्टर में। और ये मैंने जो है अभी आप देख सकते हैं 2022 तक का किया है, ठीक है, 23-24 का जो है अभी और आगे के वीडियो में आएगा। तो प्लीज़ सब्सक्राइब द चैनल और सीटेट की तैयारी करते रहो और अपना ख्याल रखो। बाय।